हेलो my dear students, मैं डॉक्टर संजय यादव आपका SY Sir फिर से आपका India's number one online education system etoosindia में स्वागत करता हूं। और आज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं सुपर सेवर बैच का लेक्चर वन। हालांकि इसके बारे में आपको पता है कि सुपर सेवर बैच की फीचर्स क्या हैं, ये इसे हम पढ़ेंगे कैसे, ये तो ओरिएंटेशन वीडियो में हम लोग बता चुके हैं और आपको ये पता ही होगा कि ये कोर्स दस महीने चलने वाला है और ये कोर्स डेढ़ महीने हम आपको क्या करेंगे, इलेवन के पार्ट का Revise करेंगे। इस बात को ध्यान में देते हुए कि किसी का इलेवन पार्ट अगर कमजोर है, प्रॉपर Revise नहीं कर पाए हैं, तो उनको इलेवन की चीज़ें समझ में आ जाए, ताकि इलेवन से पूछे गए क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाए और इलेवन के पार्ट जो ट्वेल्थ में आए उसको वो भी हम सॉल्व कर सकें। इलेवेंथ आपका खराब हो चुका है क्योंकि इस कोरोना पैंडेमिक की वजह से या तो आप कोचिंग नहीं कर पाए हैं या तो स्कूल नहीं जा पाए हैं, तो हम इस इलेवेंथ पार्ट को Revise करेंगे। थोड़ा सा स्पीड ज़्यादा रखेंगे, लेकिन हम बताएंगे सब कुछ। पर याद रखिएगा, आप अपने आप को एकदम टेंशन फ्री महसूस करिएगा कि अगर इसमें chemistry का कोई ए बी सी डी भी नहीं जानता होगा सी, तो भी मैं उसको Revise करके समझा लूंगा। बी अब हम इसे पढ़ेंगे कैसे? डेढ़ महीने तो हम आपको Revise करेंगे, बाकी के छह महीने organic chemistry आपको ट्वेल्थ की पढ़ाएंगे, फिर इसके बाद दो महीने तक हम आप Problem solving टेक्निक के द्वारा आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना सिखाएंगे और then after mock test के थ्रू आपको एक्सपर्ट बनाएंगे और एनालिसिस के थ्रू आपकी जो प्रॉब्लम है उसे दूर करेंगे। और बीच-बीच में हम हमारे टेलीग्राम के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू या किसी माध्यम से हम आपसे डाउट सेशन भी हम लोग मिलते रहेंगे। ओके, तो चलिए सुपर सेवर बैच हम स्टार्ट करते हैं। इस सुपर सेवर बैच में organic chemistry आपको कैसे पढ़नी है, जो पिछले मेरे 16-17 ईयर का जो एक्सपीरियंस है और जो पीछे जो बच्चे हम पढ़ा चुके हैं, जो सेलेक्ट हो चुके हैं वो भी, जो नहीं सेलेक्ट हुए हैं बच्चे वो भी, उन सभी के एक्सपीरियंस के आधार पर मैं आपसे कुछ शेयर करना चाहता हूं। हम और इसी, इसी जो शेयर करेंगे इसी कंसेप्ट पर हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, आप क्या करेंगे, सबसे पहले लेक्चर देखेंगे। लेक्चर देखने के बाद है ना, आफ्टर जैसे जैसे लेक्चर देखेंगे, लेक्चर के साथ नोट्स बनाते जाएंगे और नोट डिटेल होना चाहिए। ये नोट में आप क्या लिखेंगे, जो भी हम बोर्ड पे आपको बोर्ड लिखाएंगे या ओरली हम आपको लिखाएंगे कि इसको लिख लो, या बोर्ड पे लिखाएंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, रूल, एग्जाम्पल जो भी डिस्कस करेंगे, नोट्स आप डिटेल बनाएंगे जैसे आप अपनी क्लास में बनाते हैं। ठीक है, इसके बाद अगर आपके पास समय मिलता है तो एक छोटी नोट बनाएंगे, एक शॉर्ट नोट बनाएंगे।
एक शॉर्ट नोट बनाएंगे, ठीक है। शॉर्ट नोट जब आप बनाएंगे तो ये शॉर्ट नोट क्या होगा, जैसे कोई एक नोट, कोई एक टॉपिक, वो सपोज 10 पेज में खत्म हो रहा है, 5 पेज में खत्म हो रहा है, तो आप उस उसे शॉर्ट उसके जो है शॉर्ट नोट को लिखेंगे थोड़ा कम पेजेस में, 2 पेजेस में, 3 पेजेस में, 4 पेजेस में, मतलब जो डिटेल नोट्स है उससे छोटी नोट्स होगी। अब समस्या क्या है कि जो डिटेल नोट्स होगी उसमें हम रूल बताएंगे, की पॉइंट बताएंगे या इंपॉर्टेंट पॉइंट बताएंगे, वो भी आप लिखेंगे, और एग्जाम्पल्स, ढेर सारे एग्जाम्पल का डिस्कशन होगा, डिस्कशन ऑफ मेन एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स। अब देखो एग्जाम्पल जो एक ही तरह, जैसे आप आईयूपीएसी नेमिंग पढ़ते हो, अब आईयूपीएसी नेमिंग का नियम हमने आपको सिखा दिया, रूल में की पॉइंट बता दिया, एक्सेप्शनल पॉइंट बता दिया। अब हम आपने सीख लिया तो एग्जाम्पल एक लिखें, दो लिखें या 10 लिखें, एक तरह से हम ढेर सारे एग्जाम्पल लेकर के आपको practice कराते हैं। तो वो practice इसलिए कराते हैं कि आप रूल को अप्लाई करना सीख जाएं। जैसे किसी को स्विमिंग सिखाया जाता है तो पहले उसको रूल बताया जाता है, फिर वो स्विमिंग में क्या करता है, खुद ही practice करता है। अब वो 1 घंटे भी कर सकता, 2 घंटे भी कर सकता, 3 घंटे भी कर सकता है। तो ये जो practice का पार्ट है एग्जाम्पल। तो जब भी आप शॉर्ट नोट बनाएंगे तो इस एग्जाम्पल में हमने जो ढेर सारे एग्जाम्पल लिख रखे हैं उसमें एक आध दो एग्जाम्पल लिखेंगे और कोई एक्सेप्शनल एग्जाम्पल है तो उसे लिखेंगे, और ये रूल और की पॉइंट लिख करके आप बनाएंगे आपका शॉर्ट नोट। इसमें जो रूल लिखा होगा, जो की पॉइंट लिखा होगा, वो शॉर्ट नोट में बनाएंगे, ठीक है। फिर आप इन दोनों के हिसाब से जाएंगे, अपना एग्जाम देंगे, एक हफ्ते, 2 हफ्ते, 3 हफ्ते हम आपको पढ़ाएंगे, तो आपको रियलाइज होगा इसमें कि जो शॉर्ट नोट के कुछ और भी पार्ट हैं वो वो भी भूलते हैं। ये बनाएंगे very short note, very very short note. इसमें हम क्या लिखेंगे, इंपॉर्टेंट फार्मूला, एक्सेप्शंस, जो बार बार भूल जाता है। ये हमारी preparation हम ऐसी क्यों कर रहे हैं, शॉर्ट नोट और इसके बाद फिर वेरी शॉर्ट नोट क्यों बना रहे हैं। अब मैं आपको बताऊं, एक बार आपने नोट्स पढ़ा डिटेल, आपको कंसेप्ट समझ में आ जाएगा और गारंटी मैं समझा लूंगा, किसी को 100% आएगा, हो सकता है किसी को 99% आए, पर समझा तो मैं सबको लूंगा। फिर जब आप शॉर्ट नोट बनाएंगे तो उसे एक बार वापस आप पढ़ेंगे, एक बार वापस पढ़ेंगे तो वो Revise होगा और वो आपके दिमाग में बैठ जाएगा, और फिर वो दिल में बैठ जाएगा उस शॉर्ट नोट में, और वो एक बार Revise होगा, ठीक है। एक बार वेरी शॉर्ट नोट बनाएंगे तो तीसरी बार Revise होगा। अब इस शॉर्ट नोट और वेरी शॉर्ट नोट का फायदा क्या होगा, ध्यान से याद करिए।
chemistry में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं 45, फिजिक्स में पूछे जाएंगे 45, लास्ट ईयर का जो पैटर्न है इसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूं, और बायो में आपके पूछे जाएंगे 90 क्वेश्चंस। ठीक है, ये है कुल 180 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये बात आपको पता। अभी 180 क्वेश्चन, हर क्वेश्चन जो इसमें से मुझे ऐसा लगता है 45 में से कम से कम 5 क्वेश्चन आप ऐसे गलत करते हैं, फिजिक्स में 5 क्वेश्चन और बायो में कम से कम 10 क्वेश्चन, आप 20 क्वेश्चन ऐसे गलत करते हैं जो आपको आता तो है पर वो प्रॉपर रिवीजन की वजह से, इम्प्रॉपर रिवीजन की वजह से वो गलत हो गए, इम्प्रॉपर रिवीजन की वजह से वो गलत हो गए। तो याद रखना ये गलत क्यों होते हैं, वजह जैसे संडे को पेपर, संडे को पेपर है तो संडे से जिस वीक में संडे है उस वीक में वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे को जो आप पढ़ के जाते हैं और सैटरडे, वो तो संडे को ठीक से याद रहता है, सैटरडे वाला बहुत अच्छा याद रहता है, फ्राइडे वाला थोड़ा सा कम अच्छा याद रहता है, थर्सडे वाला और थोड़ा कम अच्छा याद रहता है, वेडनेसडे वाला थोड़ा और अच्छा कम। उससे पहले आप वीक में जाएंगे तो वो चीजें कॉन्फिडेंस नहीं दिलाती, लगता सब भूल चुका है। तो अगर आप हर पॉइंट को 3 दिन में revise करके नहीं जाते हो, है ना, अगर आप 3-4 दिन में revise, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे 3 बार अगर revise करके नहीं जाते हैं प्रॉपर रिवीजन, तो संडे का पेपर उसमें 20 से 30 सवाल आप गलत करने वाले हैं। और अगर 20 से 30 सवाल आपके गलत होंगे तो 100 नंबर का फर्क पड़ेगा, क्योंकि 20 सवाल अगर आप सही करते तो आपको 80 नंबर मिलता, प्लस मिलता, और 20 गलत हुआ तो वो नेगेटिव मार्किंग की वजह से 20 माइनस हो जाएंगे, तो आपका 80 नंबर बढ़ता, उसके बजाय 20 घट गया, मतलब 100 नंबर का डिफरेंस हो गया। और 100 नंबर के डिफरेंस से तो रैंक बहुत ज्यादा चेंज होती है। ये समस्या आई कैसे, ये जो 20 क्वेश्चन गलत कैसे होते हैं, ये इम्प्रॉपर रिवीजन की वजह से, प्रॉपर रिवीजन नहीं था इसकी वजह से। अब इस 20 क्वेश्चन को हम हैंडल कैसे करें, प्रॉपर रिवीजन कैसे करें कि इस तरह से 20 क्वेश्चन हमारे गलत ना हो और कम से कम 100 नंबर तो हमारे और बढ़ जाए। ठीक है, उसी के लिए आप ये शॉर्ट नोट बनाएंगे। ये revise क्यों नहीं कर पाते? शुरू शुरू में आपके परसेंटेज अच्छे आते हैं टेस्ट में, लेकिन जैसे जैसे ग्रेजुअली कोर्स बढ़ता जाता है आपके परसेंटेज घटते जाते हैं। क्यों? शुरू में कम पोर्शन होता है, सब revise करके आप जाते हैं तो आप एग्जाम में अच्छा करके आते हैं। समय बीतने के बाद पोर्शन ज्यादा हो जाता है, आप revise नहीं कर पाते प्रॉपर, जिसकी वजह से क्वेश्चन छूट जाते हैं और गलत होते हैं, नंबर और परसेंटेज आपके घट जाते हैं। अब 12th में ये समस्या आपको आने वाली है, अभी तो सिर्फ आप 11th में, 12th में ये समस्या आपको आने वाली है। इस समस्या को हम हैंडल करेंगे इस शॉर्ट नोट और नोट्स। Revise क्यों नहीं कर पाते? अगर आप ध्यान से देखिए तो chemistry अब आप पढ़ेंगे chemistry में तीन पार्ट होता है, फिजिकल, ऑर्गेनिक और inorganic, PC, OC and IOC. कम से कम फिजिकल में इलेवेंथ में दो नोटबुक होंगे, दो तीन नोटबुक तो होंगे, सॉरी फिजिकल में एक नोटबुक मान के चलते हैं, इलेवेंथ में एक मान के चलते हैं, हो सकता है दो। ट्वेल्थ में आपके दो नोटबुक, तीन नोटबुक, कम से कम मोटे मोटे तीन नोटबुक जो होंगे वो फिजिकल के होंगे। ऑर्गेनिक के एक या दो नोटबुक तो मुझे लगता होना चाहिए, एक या दो होना चाहिए। चलो एक नोटबुक ऑर्गेनिक के और दो नोटबुक इसके, तीन नोटबुक हो गए आपके ऑर्गेनिक के। और इसी प्रकार से इलेवेंथ का एक नोटबुक इनऑर्गेनिक का, और मुझे मान, मुझे पता है कि दो नोटबुक कम से कम या एक नोटबुक यूज पड़ेगा आपका इसमें ट्वेल्थ में। ये मान के चलो कि ये आपके हो गए कुल नाइन नोटबुक, तीन नाइन नोटबुक हो गए chemistry के। chemistry के नाइन नोटबुक हैं, फिजिक्स के नाइन नोटबुक हैं, मैथ्स के नाइन नोटबुक हैं। भाई फिजिक्स में भी ऐसे होगा, आप काउंट कर लो नाइन टू टेन। मैथ्स में भी ऐसे ही आपके नोटबुक आएंगे नाइन टू टेन। अब याद रखना दस, आप मान कम ही मान के चलो, यूं मान के चलो दस इसके, दस इसके, नौ, ट्वेंटी नाइन नोटबुक। आप तो इसे बीस नोटबुक मान के चलो। इतनी मोटी मोटी नोटबुक होती हैं आपके टेबल में, आपके अलमारी में। जब ये बीस नोटबुक आपके सामने पड़ी होंगी और आपको पता चलेगा कि आने वाले मई के किसी दिन आपका बाईस मई को, बाईस मई को, इक्कीस मई को, बीस मई को आपका या किसी मई को पेपर है, तो आप क्या करेंगे, इनको revise करने का प्रयास करेंगे, लेकिन आप revise नहीं कर पाते। क्यों? इतनी सारी नोटबुक आपके टेबल पे जब रखी होती है तो उसको देख के आप घबरा जाते हैं कि यार इतना कम समय में हम revise कैसे करेंगे, और revise नहीं करेंगे तो आपका रैंक नहीं बनेगा, आप सेलेक्ट नहीं होंगे। यही डर हम, अच्छा इसमें क्या करते हैं आप, आप जरा सा इसे सोच के देखिए। आप एग्जाम जब देने जाते हैं, एग्जाम देने के एग्जाम ठीक है हॉल में बैठते हैं, तो आपको लगता है कि यार अगर सारे हमने revise कर लिया होता तो हमारे सौ नंबर बढ़ जाते। आप revise लेकिन पूरा क्यों नहीं कर पाते और सोचते हैं कि जैसे ही इस बार एग्जाम से निकलूंगा और एग्जाम से निकलने के अगले दिन बाद से मैं रिवीजन स्टार्ट करूंगा और अगले टेस्ट को फोड़ करके आऊंगा। लेकिन फिर जैसे ही आप एग्जाम देके घर जाते हैं मंडे को, आपको लगता है यार अभी कल ही तो एग्जाम दिया था, एक दिन तो रेस्ट लें। फिर एक दिन कल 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 करते हुए आप टालते हुए चले जाते हैं। और जब एग्जाम एक वीक रह जाता है, चार पांच दिन रह जाता है, छह दिन रह जाता है, तो रियलाइज करते हैं यार इस वीक भी हमने लापरवाही कर दी और हमने revise नहीं किया है, अब ये वाला एग्जाम कैसे दें। जब आप chemistry उठाते हैं ऑर्गेनिक तो इनऑर्गेनिक की याद आती है, इनऑर्गेनिक उठाते हैं तो फिजिकल की याद आती है, या फिर chemistry उठाते हैं तो मैथ की याद आती है, मैथ उठा, सॉरी मैंने मैथ यहाँ बायो लिख दिया, यहाँ बायो होगा, ओके IT वालों को भी पढ़ाना पड़ता है ना, तो इसलिए मैंने यहाँ पर मैथ्स लिख दिया, यहाँ पर बायो।
बायो उठाते हैं तो भाई अब आप उस चक्कर में आपका दिमाग जो होगा वो परेशान हो जाता है। जैसे कंप्यूटर में ढेर सारी अनाप शनाप चीजें भर दो और वो स्लो हो जाता है, हैंग कर जाता है, वैसे ही आपके दिमाग में ढेर सारी टेंशन की वजह से, बहुत सारी टेंशन और भी टेंशन है लाइफ में, है ना, थोड़े बहुत, तो उन टेंशन और इतनी सारी नोटबुक देख करके आप तय कर लेते हैं कि यार इस हफ्ते भी हमने लापरवाही कर दिया, क्योंकि अब प्रॉपर अब ये कि फ्राइडे सैटरडे संडे या थर्सडे फ्राइडे सैटरडे या वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे सैटरडे, इतने चार दिनों में इस 28 25 30 20 नोटबुक को Revise कर पाना कठिन है। तो आप सोचते हैं छोड़ो, इस बार जो पढ़े हैं जो याद है उसी के अकॉर्डिंग पेपर देंगे, फिर अगले बार हम तैयारी करेंगे। सोचो एग्जाम में तो एक ही चांस मिलने वाला है ना, बस उसी की तैयारी हम आज से करेंगे कि जो अगर हमारा 20 मई को एग्जाम होने वाला है तो हमारी जो हम 16 17 18 19 को पढ़ेंगे, 15 16 17 18 जो पढ़ेंगे वो हम ये पढ़ेंगे, 15 16 17 18 को पढ़ेंगे ये शॉर्ट नोट, और 19 को पढ़ेंगे वेरी शॉर्ट नोट या पॉकेट नोट, या लास्ट के दो दिन पढ़ेंगे वेरी शॉर्ट नोट और लास्ट इसके बाद ये पढ़ेंगे। अब ये ऐसी नोट शॉर्ट नोट फिजिक्स में भी होनी चाहिए, chemistry में भी होनी चाहिए, मैथ्स में भी होनी चाहिए। आपको इस तीन नोटबुक को, इन दोनों, इन नौ नोटबुक को एक नोटबुक में कन्वर्ट करना शॉर्ट नोट में। ऐसे ही फिजिक्स की एक नोटबुक आपको बनानी है शॉर्ट नोट की, और मैथ्स की एक नोटबुक आपको बनानी है। कभी-कभी आपका सेंटर क्या होता है, आपके शहर में पढ़ने के बजाय किसी और शहर में पड़ जाता है, तो एग्जाम के एक दिन पहले का दिन तो पूरा ट्रेवलिंग में जाता है। अब 30 नोटबुक लेके आप ट्रेवल भी नहीं कर सकते, तो एक दिन पहले प्रॉपर Revise भी नहीं कर सकते, तो ये जो तीन शॉर्ट नोट होंगे ये अपने बैग में रख करके आप ट्रेवल कर सकते हैं और एग्जाम के एक दो दिन पहले आप उसे कर सकते हैं। या वेरी शॉर्ट नोट। अंतर क्या है, नोट्स में सब कुछ लिखा होगा, शॉर्ट नोट में हमें जो डिटेल क्वेश्चंस ढेर सारे practice करते हैं इनको कम लिखेंगे। इनमें अगर आपने 20 एग्जाम्पल है तो यहाँ एक ही दो लिखेंगे, 10 एग्जाम्पल है तो एक ही दो एग्जाम्पल लिखेंगे। वेरी शॉर्ट नोट क्या लिखेंगे, बार बार पेपर जब देने जाते हैं तो कुछ ऐसे फार्मूले होते हैं, कुछ ऐसी चीज होती है जो बार बार भूल जाती है, उसको वेरी शॉर्ट नोट में लिखेंगे। यार एक नजर डालने के लिए इस पर भी डालो क्योंकि क्वेश्चन आता है, वेरी शॉर्ट नोट, ये पॉकेट नोट। फिर आप अपने इस 100 नंबर को भी बढ़ा लेंगे, अपने कॉन्फिडेंस को सोचो कि अगर आपको ये तीन नोटबुक लास्ट के तीन दिन Revise करनी हो तो एक दिन chemistry Revise कर लेंगे, एक दिन फिजिक्स, एक दिन मैथ हो जाएगा।
है ना, वेडनेसडे को chemistry, है ना, फिर थर्सडे को फिजिक्स, फ्राइडे को ये, ये क्रम आप डिसाइड कर लेंगे। और सैटरडे को एक बार वेरी शॉर्ट नोट भी देख लेंगे यार, जो वो वाला पॉइंट भूल जाता, पॉकेट नोट। अब आपने कितनी बार Revise किया, एक बार नोट्स पढ़ा, मेरा लेक्चर सुना, फिर एक बार आपने लिखा, दो बार हो गया, एक बार शॉर्ट नोट बनाया। और किसी की शॉर्ट नोट हम तभी बना पाते हैं, समरी हम तभी लिख पाते हैं जब, जब वो हमें कंसेप्ट डिटेल आता है। तो आपको कंसेप्ट भी आ जाएगा और नोट्स भी आपका बन जाएगा, नंबर भी बढ़ जाएगा, टेंशन भी कम हो जाएगा और रैंक की तरफ आप बढ़ने लगेंगे और शॉर्ट नोट जो होगा आपको काम करेगा। तो हम याद रखना, हमारी अगर आपको पढ़ना है, अगर आपको बेहतरीन रैंक देना है तो आप इस तरीके से काम करें। आपने देखा है महाराणा प्रताप अकबर की बड़ी बड़ी सेनाओं को उसने हराया, उन्होंने हराया है और अपने दिमाग का प्रयोग करके। वैसे ही आपको स्मार्ट तरीके से प्ले करना है। मेहनत तो गधे भी करते हैं लेकिन वो घोड़ों जैसे स्मार्ट नहीं होते। तो आपको मेहनत करना है विथ स्मार्ट तरीका, then you will get rank, तब आपको रैंक आएगी। तो आपका समय मैंने ले लिया, अर्थात मेरा कंक्लूजन है कि notes then short note then very short note. ये शॉर्ट नोट टेस्ट से पहले पढ़ेंगे आप, संडे को टेस्ट है तो वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे को, को पढ़ के जाएंगे, और very very short note Saturday को एक बार रात में एक नजर देखें। चलिए अब हम आपको स्टार्ट करते हैं। 11 का पार्ट है जिसमें आपने पढ़ा है classification and nomenclature of organic compound. Classification and nomenclature of organic compound, ये आपको पता है, मोस्ट ऑफ बच्चों को पता है, पर कुछ बच्चे जो जिनका 11 बिल्कुल खराब हो गया, उनको भी ध्यान में देते हुए इस लेक्चर को, अच्छा हम चलेंगे बिल्कुल जीरो लेवल से और हम वहां तक चलेंगे कि हमें हर क्वेश्चन, चाहे वो ऐसी जो है NEET एनटीए के द्वारा कराया गया, चाहे वो NEET के एग्जाम को हो, तो एम्स भी एक ही साथ होता है, किसी भी एग्जाम का क्वेश्चन हो हमें आसान लगे। ओके, अब मैं आपको बताऊं Organic Compound जो होते हैं ये तीन तरह से लिखे हुए नजर आएंगे। तो आप यहाँ पर एक हेडिंग की ऑर्गेनिक कंपाउंड कैसे लिखे हुए नजर आते हैं, ये बहुत छोटी सी बात है। कुछ लोग बोल रहे हैं सर ये क्यों बता रहे हैं, मैं आपको बताया कि मैं हर छोटी सी छोटी बात एक बार आपको बता दूंगा, लेकिन fast. Method of representation of organic compound, method of representation of organic compound. Organic compound को तीन तरह से आपको दिखेगा। एक वो जहां पर एटम बॉन्ड सब कुछ दिया होता है, when atoms bond both are given, atoms भी दिया हो, बॉन्ड्स भी दिया हो, atom and and bonds both are given. दूसरा होगा when only bonds are given but atoms are hidden. When atoms are given but bonds are hidden. ठीक है, एक में सब कुछ दिया हो। यहां पर हमने देखा कार्बन से तीन हाइड्रोजन जुड़ा है, फिर सी एच है, फिर डबल बॉन्ड है, फिर सी है, फिर सी एच थ्री है, फिर C triple bond C, C के साथ ओ लिखा है, और सारे बॉन्ड और एटम सब दिखा रहे हैं। तो ये तो इजी तरीका होता, ये आप जानते हैं। दूसरा, सिर्फ बॉन्ड दिया जाए, जैसे कहीं पे ये लिख दिया, ऐसे दिया हो, है ना, ये कुछ भी हो सकता है। यहां पर आप चाहें तो साइकिल भी बना सकते हैं, जी, ये दूसरा, जब एटम दिए गए जैसे ये C S three, C H, C H, C S two, C, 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 N, इस प्रकार से दिया गया। तो ये 11 का पार्ट है, स्टार्टिंग में ही बताया जाता है, ये बहुत आसान है, ये सब आप जानते हैं। जब सब कुछ दिया है तो वहां पर दिमाग लगाना नहीं, सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। और जब बॉन्ड दिए गए हों और एटम हिडन हो तो जो हिडन जिसको हम छिपाते हैं वो कार्बन और हाइड्रोजन ही को छिपाते हैं। मतलब organic chemistry में कार्बन हाइड्रोजन को चाहे तो आप दिखाएं, आप चाहे तो छुपा के भी लिख सकते हैं, है ना। तो यहां पर इसने कार्बन और हाइड्रोजन, कार्बन और कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन को छिपा रखा है, बाकी अदर एटम दिखा रखा है। तो जब अगर कभी आपको पूछा जाए कि यहाँ कहाँ पर कौन सा एटम होगा, तो सारे छिपे एटम कार्बन होते हैं और उससे जुड़े हुए हाइड्रोजन होते हैं, है ना। तो hidden atoms are carbon and hydrogen. Okay, अब हम बनाएंगे कैसे, एक बात और सीख लेना कि अगर कार्बन आपने पढ़ा होगा, अब मैं किसी दिन प्रूफ कर दूंगा, आपने ये पढ़ा होगा कि कार्बन की कोवलेंसी कितनी है बताओ, चार। कोवलेंसी मतलब कोवेलेंट बॉन्ड बनाने की टेंडेंसी। अगर आपको इस पे डिटेल प्रूफ चाहिए तो मेरा एक लेक्चर होगा 11 का ओरिएंटेशन, घर में रिकॉर्डेड लेक्चर होगा, यूट्यूब पे होगा, फर्स्ट लेक्चर फॉर 11 के लिए रिकॉर्ड किया गया था। वहां पर मैंने कार्बन की कोवलेंसी बताई। कार्बन की कोवलेंसी चार होती है जब वो न्यूट्रल होता है, अर्थात कार्बन चार कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है जब वो न्यूट्रल है। ये चारों कोवेलेंट बॉन्ड सिग्मा हो सकता है, इसमें से कुछ पाई भी हो सकते हैं, जरूरी नहीं कि सारे सिग्मा ही हो, तो सिग्मा एंड पाई मिला के कुल चार बॉन्ड बनाता है। कार्बन पर अगर प्लस चार्ज है कभी तो याद रखिएगा ये तीन बॉन्ड बनाता है, ठीक है। अब कार्बन पर माइनस चार्ज हो गया तो कार्बन पर माइनस चार्ज हो गया तो अब आप कहेंगे सर कार्बन पर आउटर मोस्ट सेल में कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू और फोर होता है, आउटर मोस्ट सेल में चार इलेक्ट्रॉन्स है तो चार कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। तो कार्बन हमने प्लस कर दिया तो इसके आउटर मोस्ट सेल में तीन इलेक्ट्रॉन हुआ तो तीन कोवेलेंट बॉन्ड बनाया। कार्बन को माइनस कर दिया, एक इलेक्ट्रॉन और डाल दिया तो सी माइनस होगा वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू एंड फाइव हो जाएगा, तो आउटर मोस्ट सेल में पांच इलेक्ट्रॉन हो गया तो इसके पांच बॉन्ड बनाने चाहिए। कुछ बच्चों के मन में होगा नहीं, कार्बन पर माइनस होते ही इसकी कोवलेंसी जो हो जाती तीन हो जाती। सिर्फ वैलेंस सेल से कोवलेंसी डिसाइड नहीं होती है, एक्चुअली कोवलेंसी डिसाइड होती है किसी एटम या आयन के आउटर मोस्ट सेल में unpaired electron which can form hydrogen bond. तो इसके आउटर मोस्ट सेल में पांच इलेक्ट्रॉन जरूर होते हैं, परंतु एक ऑर्बिटल में दो पेयर होते हैं के रूप में रहते हैं, बाकी तीन अनपेयर के रूप में रहते हैं। ये कार्बन माइनस का मतलब हुआ नाइट्रोजन, कार्बन पर एक इलेक्ट्रॉन डोल ऐड कर दो तो नाइट्रोजन हो गया। और नाइट्रोजन कितने बॉन्ड बनाता है? सिर्फ तीन ही बॉन्ड बनाता है, तो कार्बन माइनस की भी कोवैलेंसी तीन होती है। तो इस बात को याद रखना, और इसका प्रूफ मैंने यूट्यूब पे हमारे लेक्चर्स हैं वहां पे चाहे तो देख सकते हैं, और नहीं तो हम आगे प्रूफ भी कर देंगे आगे जब पढ़ाएंगे तो। ठीक है, कोवैलेंसी, कुछ एटम की कोवैलेंसी वेरिएबल होती है, मतलब एक से ज़्यादा कोवैलेंसी शो कर सकता है एटम। जैसे क्लोरीन है, उसकी कोवैलेंसी एक भी होती है, तीन भी होती है, पाँच भी होती है, सात भी होती है। आयोडीन ऐसे ही है, एक भी होती है, तीन भी होती है, पाँच भी होती है, सात भी होती है। ये आगे केमिकल बॉन्डिंग में सिखाया गया होगा आपको या सिखाया जाएगा जी। तो अब याद रखना, अगर कहीं पर कार्बन प्लस दिखे तो उसको तीन बॉन्ड बनाएंगे, और कार्बन माइनस दिखे तो भी तीन बॉन्ड होगा, और न्यूट्रल एटम कार्बन। और एक और बात याद रखना, ऑर्गेनिक कंपाउंड में अगर कोई बॉन्ड कहीं से स्टार्ट हुआ तो वहां कार्बन होता है, कहीं पर मुड़ा मोड़ आया वहां कार्बन होता है, कहीं पर तिराहा दिखा तो वहां कार्बन होता है, कहीं पर चौराहा दिखा तो वहां कार्बन होता है। याद रखिएगा, कहीं जहां खत्म हुआ वहां कार्बन होता है। अच्छा, मान लो किसी बॉन्ड में बीच में बॉन्ड दिखा, बीच में बॉन्ड दिया है, तो ये ट्रिपल बॉन्ड जहां से स्टार्ट हुआ वहां कार्बन, जहां ट्रिपल बॉन्ड खत्म हुआ वहां कार्बन, और जहां पर आखिरी कार्बन है वो सब कार्बन होता है। और कार्बन अगर न्यूट्रल है तो उसको चार बॉन्ड के रूप में रहता है। अगर चार बॉन्ड करेंगे तो एक बॉन्ड इसने बना रखा है, इसमें कितनी की आवश्यकता है? तीन बॉन्ड की। तो यहाँ पर जितने कम होते हैं वो हाइड्रोजन होते हैं। यहाँ पर कितने बॉन्ड कम है? तीन, क्योंकि एक बॉन्ड इसने बना रखा है तो यहाँ पर तीन हाइड्रोजन होंगे, तो ये सी एस थ्री हो जाएगा। यहाँ पर अच्छा, यहाँ पर ये कार्बन एक लेफ्ट में बॉन्ड बना सका, बना लिया है, एक राइट में, इसके पास दो बॉन्ड की कमी है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन यहाँ दो होंगे। ये कार्बन एक लेफ्ट में बॉन्ड बनाया है, एक राइट में बनाया है, एक नीचे बनाया है, और एक अभी इसके पास कम है, तो इसके साथ एक हाइड्रोजन जुड़ा होगा। इस कार्बन ने चारों बॉन्ड बना रखे हैं, तो इसके पर कोई हाइड्रोजन नहीं होगा। अच्छा, जो छुपा हुआ कार्बन का एटम होता है वो हाइड्रोजन होता है, जो वैलेंसी जिससे सेटिस्फाइड करना है आपको हाइड्रोजन से। यहाँ पर कार्बन देखो न्यूट्रल है तो ये तीन बॉन्ड बनाएगा, कार्बन यहाँ पर न्यूट्रल है तो ये तीन हाइड्रोजन जोड़ेंगे ताकि चार बॉन्ड बन जाए, एक ये वाला, एक ये वाला। ये कार्बन ऑलरेडी चार बॉन्ड बना रखा है, इधर ट्रिपल बॉन्ड और पीछे साइड में सिंगल बॉन्ड, तो इसके चार बॉन्ड बन चुके हैं, और ये भी चार बॉन्ड बना चुका है, इधर ट्रिपल इधर सिंगल, तो इसकी कोवैलेंसी चार पूरी है, इसकी चार पूरी है ना। तो इस प्रकार से मान लो किसी जगह पर प्लस होता, सपोज मैंने ऐसे लिख दिया प्लस, तो जिस कार्बन पर प्लस होगा तो आप कार्बन लिख के प्लस लिख दो। अब इसको तीन बॉन्ड बनाना है, तीन बॉन्ड कैसे बनाएगा, एक ऊपर बना है, एक नीचे बना है, एक छिपा हुआ हाइड्रोजन होगा।
ऐसे हम ऑर्गेनिक कंपाउंड को, स्ट्रक्चर को पूरा करते हैं। तो आप याद रखिएगा, ये आपको पता है, थोड़ा बोरिंग लग रहा होगा, लेकिन हम ये छोटी छोटी बात इसलिए बता रहे हैं कि कोई बच्चा ऐसा भी हो सकता है, कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जिन्हें बिल्कुल नहीं पता, chemistry का सी नहीं पता। ठीक है, तो यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर कार्बन, यहाँ कार्बन, जहां मोड़ है, तिराहा है, जहां खत्म हुआ, एंड पॉइंट है, स्टार्टिंग पॉइंट है, वो सब कार्बन। ये तिराहे पर कार्बन, यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर का, आप तो इसको पहले वाला बना लेना और नीचे बनाना है ना, आप तो नीचे बनाना, यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर कार्बन, कार्बन हो गया। अब जिसकी वैलेंसी पूरी है वहां तो कोई बात नहीं है, जिसकी वैलेंसी अधूरी है वहां हाइड्रोजन जोड़ दें। अब देखो यहाँ पर भी एक कार्बन, कार्बन देखो कार्बन हाइड्रोजन के अलावा जो भी एटम होगा वो दिया रहेगा। अब ये ऑक्सीजन और हाइड्रोजन ये लोग दिया हुआ है यहाँ पर, है ना, ऑक्सीजन से जुड़ा हाइड्रोजन, ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनाता है, बन चुका, ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनाता है, बन चुका, दो लोन पेयर रहता है। ये कार्बन के चार बॉन्ड होने चाहिए जो कि है, एक ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ा है, एक सिंगल से, एक सिंगल, चार बॉन्ड इसके बन चुके हैं। ये कार्बन ध्यान से देखिएगा, ये कार्बन कितने बॉन्ड बनाएगा, ये कार्बन चार बॉन्ड, एक लेफ्ट में बना है, एक टॉप पे, एक बॉटम, यहाँ पर एक हाइड्रोजन और होगा। ये कार्बन भी चार बॉन्ड बनाएगा, एक नीचे एक ऊपर, यहाँ पर दो हाइड्रोजन होगा। यहाँ पर तीन बॉन्ड बन चुके हैं तो यहाँ पर छिपा हुआ एक हाइड्रोजन होगा। ये कार्बन माइनस चार्ज है, इसकी वैलेंसी तीन होनी चाहिए, तो एक ऊपर बॉन्ड बनाया है एक नीचे, तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन छिपा हुआ होगा। ये कार्बन तीन एक बॉन्ड बना रखा, न्यूट्रल है, तो यहाँ पर चार करने के लिए तीन हाइड्रोजन जोड़ेंगे। ये कार्बन की वैलेंसी पूरी है, चेक करो, इधर डबल बॉन्ड, इधर सिंग, ऊपर एक सिंगल, नीचे एक सिंगल, चार बॉन्ड इसका पूरा है। इस कार्बन पर दो हाइड्रोजन की कमी है, इस कार्बन पर दो हाइड्रोजन की कमी, ये कार्बन की वैलेंसी पूरी है, इधर डबल बॉन्ड, ऊपर सिंगल, इधर सिंगल। ये जो बॉन्ड है ना शेयरिंग का है, इसका भी काउंट होगा, इसका भी काउंट होगा। इस कार्बन पर तीन हाइड्रोजन, इस कार्बन पर एक हाइड्रोजन, इस कार्बन पर दो हाइड्रोजन, सॉरी एक हाइड्रोजन, क्योंकि वैलेंसी इसकी तीन होगी और दो बॉन्ड बन चुका है तो एक हाइड्रोजन, इस कार्बन पर तीन, इस कार्बन पर दो हाइड्रोजन, इस कार्बन पर एक भी नहीं क्योंकि वैलेंसी पूरी है, यहां भी एक भी नहीं, यहां पर होगा तीन हाइड्रोजन। ये है जब बॉन्ड दिए गए हों तो कार्बन और लिख करके जितनी वैलेंसी कम हो वहां हाइड्रोजन लिख देना। अच्छा, अब यहां बॉन्ड नहीं दिया तो जब कभी बॉन्ड ना दिया जाए तो उस स्ट्रक्चर को कैसे पूरा करिएगा, आप क्या करिए, देखो सारे कार्बन और जो मल्टीपल वैलेंसी वाले एटम्स हैं, सारे कार्बन और जिसकी वैलेंसी एक से ज्यादा होती है, है ना, उनको सीधे सीधे लिख दो। ये कार्बन इस कार्बन से अटैच, ये पहला कार्बन, ये दूसरा कार्बन, ये तीसरा कार्बन, इन पे एटम भी लिख दो। यहां पर तीन हाइड्रोजन, आप इसे खोल के भी लिख सकते हैं, तीन हाइड्रोजन को ऐसे जोड़ सकते हैं।
इस कार्बन पर एक हाइड्रोजन, इस कार्बन पर एक हाइड्रोजन, इसके साथ जुड़ा हुआ कार्बन उस पर दो हाइड्रोजन, फिर ये कार्बन कोई हाइड्रोजन यहाँ नहीं जुड़ा, फिर ये कार्बन कोई हाइड्रोजन नहीं, ये कार्बन कोई हाइड्रोजन नहीं, फिर डायरेक्ट नाइट्रोजन। अब आप इनके एटम, अगर किसी में कार्बन और हाइड्रोजन दिया है कुछ एटम का और कुछ का छिपाया है, तो याद रखना वहां पर वो जितना हाइड्रोजन उसके पास है सबका दे दिया। जब सबके हाइड्रोजन छिपे हों हर कार्बन के, तब तो हाइड्रोजन दिखाएंगे। अब यहाँ पर, यहाँ पर देखो इस कार्बन पर हाइड्रोजन नहीं दिया, यहाँ भी हाइड्रोजन नहीं दिया, यहाँ भी हाइड्रोजन नहीं दिया, यहाँ भी हाइड्रोजन नहीं दिया। अब इनकी वैलेंसी के अकॉर्डिंग इनको स-, इनकी वैलेंसी सेटिस्फाइड करनी। हमें पता है कि कार्बन की कोवैलेंसी चार होती है, कार्बन प्लस की तीन होती है, कार्बन माइनस की तीन होती है, नाइट्रोजन की कोवैलेंसी तीन होती है आप जानते हैं, ऑक्सीजन की कोवैलेंसी दो होती है ये आप जानते हैं, ये आपको पता। तो आप मुझे बताइए ये कार्बन की कोवैलेंसी पूरी है कि अधूरी? पूरी है, कंप्लीट है। चार बॉन्ड इसने बना रखा है, एक ऊपर बना रखा है, एक ये, एक ये, एक ये, चार बॉन्ड। यहाँ पर देखो इस पर तीन ही बॉन्ड बना है, एक राइट में, एक लेफ्ट में, एक हाइड्रोजन। इस पर भी तीन ही बॉन्ड बना, ये राइट वाले, इस पर भी तीन ही बॉन्ड बना, तो अर्थात इसकी और इसकी एक कोवैलेंसी कम है। इसका मतलब इनकी कोवैलेंसी कंप्लीट करेंगे इनके बीच पाई बॉन्ड बना के, ये पाई बॉन्ड, ये कार्बन की कोवैलेंसी पूरी। अब चार बॉन्ड, एक ऊपर एक नीचे, एक लेफ्ट एक राइट। ये कार्बन की कोवैलेंसी चार होनी चाहिए, अभी दो ही है, एक लेफ्ट में है और एक राइट, राइट और लेफ्ट। यहाँ पर कितने हाइड्रोजन होने चाहिए चेक करके मुझे बताओ। यहाँ पर देखो ये दो बॉन्ड बन चुके हैं, तो यहाँ पर दो हाइड्रोजन होना चाहिए था जो कि नहीं दिया है। यहाँ पर भी दो होना चाहिए, नहीं दिया। इसको कितने बॉन्ड की कमी है? दो। इसको कितने बॉन्ड की कमी है? दो। तो अब ये इनके बीच में दो पाई बॉन्ड होता है। अब देखो इसकी भी वैलेंसी पूरी, इसकी भी वैलेंसी पूरी, ये इसका स्ट्रक्चर। अब ये कार्बन के साथ जुड़ा नाइट्रोजन, कार्बन के साथ जुड़ा नाइट्रोजन है, तो कार्बन नाइट्रोजन के बीच में एक बॉन्ड बना। अब नाइट्रोजन को चार बॉन्ड बनाना है, दो बने हैं, एक राइट नाइट्रोजन से जुड़ा है, एक लेफ्ट कार्बन से, इसको दो की कमी है। और नाइट्रोजन को भी तीन बॉन्ड बनाने हैं, अभी एक ही बना चुका है, तो इसको भी दो बॉन्ड बनाने हैं, इसको भी दो बॉन्ड बनाने हैं, तो इनके बीच में ट्रिपल बॉन्ड, ये इसका स्ट्रक्चर। तो ये तो आपको पता था। अब इसमें हमने 11 में कहीं काफी प्रैक्टिस की थी कि आपको एक बार पता हो गया तो हम आगे पढ़ते रहेंगे और ये सब समझते रहेंगे। अब हम बात करते हैं कि ऑर्गेनिक कंपाउंड में ये जो कार्बन और हाइड्रोजन्स हैं इनको भी क्लासिफाई किया जाता है। टाइप्स ऑफ या classification of carbon and hydrogen in organic compound.
अब हम बात करें टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन या types of carbon and hydrogen in organic compound. ठीक है, जैसे मैं आपको बोलूं ये एक मैंने ये कंपाउंड, ये कंपाउंड, इसको आइसो ऑक्टेन कहते हैं, आगे हम सिखाएंगे। ठीक है, इनको आइसो ऑक्टेन कहते हैं। यहां पर वैलेंसी, यहां पर तीन हाइड्रोजन होगा, यहां पर तीन हाइड्रोजन, यहां पर तीन हाइड्रोजन, यहां एक भी नहीं, यहां पर दो हाइड्रोजन, यहां पर एक हाइड्रोजन, यहां पर तीन और यहां पर तीन। तो किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में आ, कोई कार्बन के पड़ोस में कितने कार्बन है, मतलब कोई कार्बन और डायरेक्टली कितने कार्बन से डायरेक्टली अटैच। जैसे मेरा कनेक्शन डायरेक्ट अटैचमेंट चार कार्बन से है तो मुझको फोर डिग्री कहा जाएगा। अगर मेरा डायरेक्ट कनेक्शन तीन कार्बन से है, एक हाइड्रोजन से है, तो कार्बन तीन ही है, तो वो हमारे डिग्री तीन हो जाएगी। और किसी जगह पर अगर कार्बन एक ही कार्बन से जुड़ा है तो वो प्राइमरी वन डिग्री, अगर दो कार्बन से जुड़ा है तो सेकेंडरी। ठीक है, अच्छा जो कार्बन किसी से नहीं जुड़ता उसे भी हम प्राइमरी ही कहते हैं, जीरो डिग्री नहीं होता। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि कार्बन जो होता है, कार्बन, ये कार्बन आपको चार तरह का दिखेगा। वन डिग्री जिसका नाम होगा प्राइमरी कार्बन, दूसरा होगा टू डिग्री जिसका नाम होता है सेकेंडरी, तीसरा होता है टर्सरी, थ्री डिग्री या टर्सरी, और चौथा होता है फोर डिग्री।
quaternary. Primary, secondary, tertiary, quaternary. अब मैं आपको बताऊं प्राइमरी कार्बन किसको कहते हैं। सीधा सीधा जो कार्बन डायरेक्टली एक कार्बन से अटैच होते हैं, यहां लिखिएगा इसके बारे में डेफिनेशन, या आप जानना चाहें लिखते हैं carbon which are attached with one या जीरो कार्बन डायरेक्टली, जो एक या जीरो कार्बन से डायरेक्ट जुड़ा हो। अच्छा, सेकेंडरी किसको कहेंगे? Carbon which are attach with two carbon directly, ठीक है। टर्सरी किसको कहेंगे? Carbon which are attach with three carbon directly. Quaternary किसको कहेंगे? Carbon which are attach with four carbon directly. अब आप इसमें बता सकते हैं कि ये वाला जो होगा, ये ये वाला कार्बन जो होगा ये डायरेक्टली एक कार्बन से जुड़ा है, तो ये वन डिग्री, ठीक है। ये वाला कार्बन जो है ये चार कार्बन से अटैच है, एक ऊपर, एक लेफ्ट, एक नीचे, एक राइट, तो ये फोर डिग्री कार्बन हुआ। ये वाला ऊपर वाला कार्बन जो हुआ ये आपका वन डिग्री कहलाएगा, ये वन डिग्री कहलाएगा। ये कार्बन दो कार्बन से डायरेक्ट अटैच है, बाकी दो हाइड्रोजन, एक लेफ्ट एक राइट, तो ये कहलाएगा सेकेंडरी या टू डिग्री कार्बन। ये कार्बन कहलाएगा टर्सरी या थ्री डिग्री कार्बन, ये कहलाएगा प्राइमरी कार्बन, ये कहलाएगा प्राइमरी कार्बन। हो गया, ये है याद रखना। अब कोई आपसे पूछे कि आइसोऑक्टेन के बारे में पूछे कि आइसोऑक्टेन में वन डिग्री कार्बन कितने हैं, total number of one degree carbon in isooctane एक दो तीन चार पांच, वन डिग्री कार्बन। कोई आपसे पूछे टू डिग्री कार्बन कितने हैं आइसोऑक्टेन में, तो आप बता देंगे इसमें टू डिग्री कार्बन एक है। कोई पूछे थ्री डिग्री कार्बन आइसोऑक्टेन में कितने हैं, तो एक है। कोई आपसे पूछे फोर डिग्री कार्बन आइसोऑक्टेन में कितने हैं, तो आप बता सकते हैं तीन। टोटल आठ कार्बन होने चाहिए। देखो पांच एक छह, यहाँ पर ये फोर डिग्री कार्बन एक है, तो five plus one six seven eight, ये एट कार्बन, यहाँ पर एट कार्बन को हमने क्लासीफाई कर दिया, हो गया। यह है क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बन। याद रखना किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड में डायरेक्टली वो कितने कार्बन से अटैच है उसको हम बोलेंगे प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्सरी। अब मैं बात करूं हाइड्रोजन की। हाइड्रोजन हाइड्रोजन भी जो होता है, अब जैसे मैंने शॉर्टकट में लिख दिया ना, तो जो ऑफलाइन बच्चे होंगे उनको तो पूरा नोट करना पड़ेगा, मुझे वेट करना पड़ेगा, लेकिन ऑनलाइन बच्चे इसे पॉज करके देख सकते हैं। हाइड्रोजन जो होता है ये तो हमेशा एक ही बॉन्ड बनाता है, इसका पड़ोसी हमेशा, ये जब भी किसी से जुड़ेगा तो ये एक ही एटम से जुड़ता है, चाहे कार्बन से, चाहे क्लोरीन से, चाहे ऑक्सीजन से, है ना। तो यहाँ पर हाइड्रोजन का जो क्लासिफिकेशन होता है वो जिस कार्बन पर पड़ा होता है उस कार्बन की जो डिग्री होती है वही हाइड्रोजन की डिग्री बोली जाती है। जैसे प्राइमरी कार्बन से अटैच हाइड्रोजन को प्राइमरी हाइड्रोजन कहा जाएगा, सेकेंडरी कार्बन से अटैच हाइड्रोजन को टू डिग्री हाइड्रोजन कहा जाएगा, टर्सरी कार्बन से अटैच हाइड्रोजन को थ्री डिग्री कहलाएगा, और फोर डिग्री कार्बन से हाइड्रोजन अटैच नहीं होता, इसलिए फोर डिग्री हाइड्रोजन नहीं पाया जाता। तो organic chemistry में हाइड्रोजन तीन तरह के होते हैं। कैसे डिसाइड करेंगे? Hydrogen which are attached, hydrogen देखो, hydrogen which attach with one carbon, sorry one degree carbon, one degree carbon, उसे प्राइमरी कहेंगे डायरेक्टली, सीधा सीधा। और hydrogen attach with two degree carbon, hydrogen attach with three degree carbon. अब मैं इसी आइसो ऑक्टेन में, तो मैंने कार्बन की संख्या बता दिया, अब मैं हाइड्रोजन की संख्या आपसे पूछूँ तो हाइड्रोजन बताओ। अब देखना, इस प्राइमरी पर तीन, यहां पर तीन छह, यहां पर तीन नौ, तीन तीन छह तीन नौ, यहां पर तीन, यहां पर तीन, यहां पर तीन, तीन तीन छह तीन नौ, यहां पर दो, ये तो सेकेंडरी है, यहां पर तीन बारह ट्वेल्व, यहां पर थ्री फिफ्टीन, तो one degree hydrogen are fifty. What about two degree hydrogen? Two degree hydrogen कितने हैं? टू डिग्री कार्बन से जुड़े दो हाइड्रोजन है, तो they are two. Three degree hydrogen is one. अच्छा, फोर डिग्री हाइड्रोजन होता ही नहीं, तो टोटल नंबर ऑफ हाइड्रोजन यहाँ पर जो होने चाहिए एटीन। नाउ चेक, क्या इसके एटीन हाइड्रोजन है? बिल्कुल, इसका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है सी एट एच एटीन होता है, देख लो एच एटीन। इसमें आपसे पूछ सकता है प्राइमरी हाइड्रोजन कितने हैं, सेकेंडरी हाइड्रोजन कितने हैं, टर्सरी हाइड्रोजन कितने हैं, क्वाटरनरी हाइड्रोजन नहीं होता। ये था कार्बन और हाइड्रोजन का क्लासिफिकेशन। हम इस पे आपको डीपीपी देंगे, आप प्रैक्टिस करेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब मैं बात करता हूं क्लासिफिकेशन ऑफ Organic Compounds. ये तो कार्बन हो गया, अब ऑर्गेनिक कंपाउंड का क्लासिफिकेशन। ओके, तो चलिए अब हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड।
ऑर्गेनिक कंपाउंड का क्लासिफिकेशन दो बेसिस पर होता है। Organic compound are classified on two basis, है ना। पहला, first A, on the basis of structure, on the basis of structure, structure के आधार पर। देखो ऑर्गेनिक कंपाउंड दो तरह के दिखेंगे, एक दिखेगा क्लोज चेन या ओपन चेन, जिसको एसाइक्लिक भी कहते हैं, और दूसरा दिखेगा क्लोज चेन, जिसको साइक्लिक कहते हैं। ठीक है, ओपन चेन आप जानते हैं, कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड ओपन चेन हो, है ना, सब open chain compound etcetera open. Close chain compound आप कोई भी देख सकते हैं, एटसेट्रा। एक होगा ओपन चेन, एक होगा क्लोज चेन, जिसमें क्या है कि क्लोज, क्लोज चेन मतलब साइक्लिक, जो साइक्लिक फॉर्म में हो, और दूसरा जो ओपन चेन फॉर्म में हो। अब ओपन चेन कंपाउंड जो होगा, ये आपको बता दूं, ये दो तरीके से डिवाइड होता है, ये आप जानते हैं। किसी में पाई बॉन्ड प्रेजेंट हो, ठीक है, तो उसको अनसैचुरेटेड कहते हैं, किसी में पाई बॉन्ड नहीं प्रेजेंट हो, सारे सिग्मा बॉन्ड प्रेजेंट हो, तो इसको कहते हैं सैचुरेटेड। तो ये रिवीजन है, आपने ये पढ़ा है तो इसे लिख सकते हैं saturated compound have all sigma bond and it have has या have one और more pi bond. Saturated compound के कैटेगरी में आते हैं यही देखें, जैसे एल्केन, इसके एग्जांपल्स हैं alkane have all sigma bond, है ना, जैसे pentane, butane, propane, hexane etcetera. अच्छा, इनका एक और नाम, इनकी कैटेगरी में आते हैं, इसके एग्जांपल्स हैं एल्केन्स। एल्केन्स होते हैं, देखो कार्बन की इच्छा होती है, जैसे आपकी इच्छा है कि मेडिकल कॉलेज में जाना और बेहतरीन लाइफ में काम करना और सेट होना लाइफ में, वैसे कार्बन की इच्छा होती है कि वो चार सिग्मा बॉन्ड बनाए और ऐसे एटम से बनाए जो उसको परेशान भी ना करे। तो अगर किसी कार्बन के पास चार सिग्मा बॉन्ड बन चुका है तो वो संतुष्ट है कि नहीं मेरी लाइफ सेट है, तो वो ज़्यादा इधर उधर भागता नहीं है, वो परेशान नहीं रहता। तो ऐसे कंपाउंड को हम कहते हैं सैचुरेटेड। सैचुरेटेड मतलब संतृप्त, संतृप्त, संतुष्ट। अनसैचुरेटेड मतलब असंतुष्ट, अनसेटिस्फाइड, है ना, ये सेटिस्फाइड होता है, ठीक है। तो इनको एल्केन्स कहते हैं। और एल्केन्स का दूसरा नाम जो होता है इसे पैराफिन्स भी कहा जाता है जी, इनको हम पैराफिन्स भी कहते हैं। अच्छा, फिन्स, पैराफिन्स, है ना। पैराफिन्स क्यों कहते हैं? एक्चुअली ये बहुत कम रिएक्टिव होता है, क्योंकि ऑलरेडी सिग्मा बॉन्ड बना चुका है, इसको और किसी चीज़ की आवश्यकता ही नहीं, आज ऑलरेडी ये सेलेक्ट हो चुका है, ये कॉलेज में पहुंच चुका है, ठीक है, तो ये रिलैक्स, ये जल्दी किसी से रिएक्शन नहीं करता। तो पैरा दो शब्दों से बना होता है, एक होता है पैरम और दूसरा होता है एफिन्स। पैरम का मतलब होता है लेस, एफिन्स का मतलब होता है रिएक्टिव।
इसलिए एल्केन को हम पैराफिन्स कहा जाता है। और सभी एल्केन के जो जनरल फार्मूला होते हैं, चाहे वो ब्रांच चेन हो चाहे जो भी हो, इनके जो जनरल फार्मूला, एल्केन के जीएफ जनरल फार्मूला का नाम है C N H two N plus two. अब याद रखिएगा एल्केन में कार्बन और हाइड्रोजन का जो रेशियो आएगा वो कार्बन का डबल करके दो और जोड़ना पड़ेगा। हाइड्रोजन जो होंगे कार्बन का डबल कर दो प्लस दो हाइड्रोजन और जोड़ दो। जैसे इसमें कुल चार कार्बन है तो सी फोर एच टेन, इसमें तीन कार्बन है तो सी थ्री एच एट। ये छोटी छोटी बात बता रहे हैं तो आप लोग गुस्सा रहे होंगे कि ये क्या बता रहे हैं सर, कोई बात नहीं, अब हम आगे बढ़ जाते हैं। अनसैचुरेटेड इसको कहेंगे जिसमें पाई बॉन्ड प्रेजेंट होगा, और पाई बॉन्ड प्रेजेंट होगा तो याद रखिएगा अगर इसको सिर्फ डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो इसको कहेंगे एल्कीन्स, और ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है तो एल्काइंस कह सकते हैं। और अगर दोनों प्रेजेंट हैं, ईन भी प्रेजेंट है और वो भी प्रेजेंट है, तो इसको कहते हैं एल्किनाइंस। ये आप जानते हैं, alkenes have double bond only, one और मोर देन वन। अच्छा, एल्काइंस किसको कहेंगे? Have triple bond. एल्किनाइन किसको कहेंगे? Double bond plus triple bond. ये शब्द हैं, ये आपको पता है। और एल्कीन की शुरुआत ही में दो कार्बन, मेरे भी पाई बॉन्ड बनाने के लिए, डबल बॉन्ड बनाने के लिए मिनिमम दो कार्बन की स्टार्ट होता है, तो एल्कीन की शुरुआत ही दो कार्बन से होती है। इसका जनरल फार्मूला होता है C N H two N, और एल्काइन का जनरल फार्मूला होता है C N H two N minus two. मतलब कार्बन का डबल कर दो और हाइड्रो उससे दो माइनस भी करो तो हाइड्रोजन उसके बराबर आएगा। एल्काइन जहां ट्रिपल बॉन्ड हो, एल्कीन मतलब डबल बॉन्ड हो। अच्छा, एक और बात बताऊं, एल्कीन्स का दूसरा नाम ओलिफिन्स भी होता है। ओलिफिन्स, ओलिफिन्स इसको क्यों कहते हैं? इट फॉर्म ऑयली कंपाउंड, और इसीलिए डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड को हम olefinic bond, carbon carbon double bond को या एल्कीन के डबल बॉन्ड को ओलिफिनिक बॉन्ड भी कहा जाता है। तो carbon carbon double bond is also known as olefinic bond, olefinic bond. तो अगर कोई पूछे इसमें कितने ओलिफिनिक बॉन्ड है तो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड ही काउंट करना। अच्छा, कार्बन नाइट्रोजन डबल बॉन्ड आ जाए तो वो ओलिफिनिक बॉन्ड नहीं होगा, कार्बन ऑक्सीजन डबल बॉन्ड आ जाए तो वो ओलिफिनिक बॉन्ड नहीं होगा, ये नहीं होगा बेटा। कार्बन कार्बन के बीच में जो डबल बॉन्ड होगा उसे हम कहेंगे ओलिफिनिक बॉन्ड। ठीक है, एल्कीन जहां डबल बॉन्ड प्रेजेंट हो, एल्काइन जहां ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट हो, जहां दोनों प्रेजेंट हो, है ना, डबल भी प्रेजेंट हो और ट्रिपल भी प्रेजेंट हो, जैसे ये तो इसको एल्कीनाइन कह सकते हैं। इसमें डबल और ट्रिपल दोनों प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। आगे ये तो था क्लासिफिकेशन। और ओपन चेन सैचुरेटेड मतलब किसको कहेंगे? संतुष्ट, सारे सिग्मा बॉन्ड। पाई बॉन्ड आ गया असंतुष्ट, अनसैचुरेटेड। ओके ओके, अब मैं आपको बात करूं साइक्लिक में, ये आप जानते हैं, इसमें आपको सिर्फ काम की चीज क्या मिली, एक तो ओलिफिनिक बॉन्ड, ओलिफिनिक बॉन्ड क्या होता है, और दूसरा पैराफिन्स मतलब क्या होता है, alkenes are also known as paraffins. अब मैं आपको बात करूं क्लोज चेन जो कंपाउंड होते हैं, जो साइक्लिक कंपाउंड होते हैं, नेक्स्ट, ये दो तरीके के होंगे। साइकिल सिर्फ कार्बन की बनी हो तो उसको कहेंगे होमोसाइक्लिक, आप सब जानते हैं। कार्बन साइकिल के अंदर कार्बन के अलावा कोई और एटम प्रेजेंट हो, है ना, साइकिल, तो इसे हेट्रोसाइक्लिक कहेंगे, हेट्रोसाइक्लिक। होमोसाइक्लिक, होमोसाइक्लिक मतलब cycle made up of carbon only, cycle made up of carbon only, मतलब हाइड्रोजन तो हमेशा इसके साथ रहता है। इसमें क्या है, साइकिल है कार्बन प्लस हेटेरोएटम, साइकिल के अंदर मतलब साइकिल जिसे बनी है cyclic atom, carbon plus heteroatom. ये हेटेरोएटम कोई भी हो सकता है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर एटसेट्रा कोई भी हो सकता है। हेटेरोएटम, कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा जो एटम होते हैं उनको हेटेरोएटम कहते हैं, किसको हेट्रोसाइक्लिक कहते हैं, बस याद रखना। अच्छा, साइकिल के अंदर जो एटम होते हैं उनको हेटेरोएटम कहा जाता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल लिखा हूं, यहाँ पर मैंने एक एग्जांपल बाहर भी लिख दिया, यहाँ पर मैंने इसको यहाँ पर OH लिख दिया, तो आपसे पूछे इसमें कि ये हेट्रोसाइक्लिक है कि होमोसाइक्लिक। देखो ये साइकिल सिर्फ कार्बन की बनी है तो होमोसाइक्लिक, ये कार्बन की बनी है तो होमोसाइक्लिक। इस कंपाउंड का नाम होता है एजुलीन, और इसको तो आप जानते हैं बेंजीन, इसको पिरिडीन, इसको फ्यूरेन, इसका ये टेट्राहाइड्रो मतलब ये अलग नाम दिया जाएगा आगे, ये है आपका साइक्लोब्यूटेन। देखो यहाँ साइकिल में छह कार्बन है और छह साइकिल छह मेंबर की है, सभी कार्बन है। यहाँ साइकिल में सभी कार्बन है। यहाँ साइकिल छह मेंबर की है, पांच कार्बन एक नाइट्रोजन है। ये साइकिल पांच मेंबर की है, चार कार्बन और एक ऑक्सीजन है। ये साइकिल पांच मेंबर की है जिसमें चार कार्बन और एक साइकिल, ठीक है। अच्छा, अगर साइकिल के बाहर कोई एटम है तो उसको भी आप होमोसाइक्लिक ही मानेंगे। जैसे मैंने लिखा बेंजीन के साथ OH लिख दिया, तो इसको होमोसाइक्लिक मानेंगे कि हेट्रोसाइक्लिक मानेंगे? ये होमोसाइक्लिक माना जाएगा, साइकिल जो मेडअप हो उसके कार्बन के साथ हो। लेकिन अगर मैं ये ऐसे लिख दूं, दो साइकिल्स हैं और एक साइकिल होमोसाइक्लिक है एक हेट्रोसाइक्लिक है, तब कोई भी साइकिल में हेटेरोएटम आ जाए तो उसको हम हेट्रोसाइक्लिक ही कहेंगे।
ठीक है, ये हेट्रोसाइक्लिक, ये होमोसाइक्लिक। साइकिल के बाहर वाला आइटम आपको नहीं देखना है, इस बात को याद रखना। तो cycle made up of carbon only, cycle made up of carbon plus heteroatom. बाहर के एटम को ध्यान नहीं देना। ये होमोसाइक्लिक, ये होमोसाइक्लिक, ये होमोसाइक्लिक, ये लास्ट वाली होमोसाइक्लिक, ये हेट्रो, ये हेट्रो, ये हेट्रो, ये हेट्रोसाइक्लिक। अब कोई पूछे कि इसमें कितने हेट्रो एटम होंगे, तो होमोसाइक्लिक इसमें हेट्रो एटम जीरो, इसमें हेट्रो एटम जीरो, इसमें हेट्रो एटम जीरो। साइकिल के अंदर कोई हेट्रो एटम नहीं है, साइकिल के अंदर का हेट्रो एटम बताना। इसमें हेट्रो एटम कितना होगा, एक माना जाएगा। ठीक है, तो ये है होमोसाइक्लिक एंड हेट्रोसाइक्लिक, आप समझ गए। अब कोई पूछे टोटल नंबर ऑफ हेट्रो एटम, जैसे मैं एक डिसाइड करूं, एक क्वेश्चन लिख रहा हूं, चलो क्वेश्चन हम बाद में लिखते हैं, पहले हम क्लासीफाई कर लेते हैं फिर लिखते हैं। होमोसाइक्लिक जो होता है ये दो तरीके का होता है, है ना। एक होता है एरोमेटिक होमोसाइक्लिक, होमोसाइक्लिक एरोमेटिक, आप लिखना चाहें लिख दें, होमोसाइक्लिक एरोमेटिक। दूसरा होमोसाइक्लिक नॉट एरोमेटिक, तो उसे हम क्या एलिसाइक्लिक भी कह सकते हैं, नॉट एरोमेटिक, नॉट एरोमेटिक, उसे हम एलिसाइक्लिक भी कह सकते हैं, और एलिसाइक्लिक। ठीक है, अब एरोमेटिक कंपाउंड जो है बेंजीन एरोमेटिक कंपाउंड है, आगे आपको पढ़ाया जाएगा, जो बेंजीन से मिलता जुलता हो उसको बोलेंगे होमोसाइक्लिक एरोमेटिक बेंजीनॉइड। आप पूरा लिखिएगा, H for homocyclic, A for aromatic benzenoid. और दूसरा क्या हो गया, होमोसाइक्लिक एरोमेटिक नॉन बेंजीनॉइड, जिसमें बेंजीन ना हो। जैसे ये वाला, ये ये केस, ये एरोमेटिक होता है लेकिन इसमें बेंजीन नहीं होती, तो ये वाला एजुलीन जो हुआ वो इसका हो गया एग्जाम्पल। और ये होमोसाइक्लिक, ये बेंजीन, ये फिनॉल, ये एग्जाम्पल इसके हो गए होमोसाइक्लिक एरोमेटिक बेंजीनॉइड के। ये आप मैं Revise करा रहा हूं, ये आपको पता है, ठीक है। ऐसे होमोसाइक्लिक नॉट एरोमेटिक, ये वाला, ये होमोसाइक्लिक है आखिरी में, लेकिन ये एरोमेटिक नहीं है आखिरी वाला, ये वाला भी एरोमेटिक नहीं तो हेट्रोसाइक्लिक हो गया, ठीक है। हेट्रोसाइक्लिक की बात करें, देखो ये होमो है, ये होमोसाइक्लिक है, ये होमोसाइक्लिक है, ये होमोसाइक्लिक है, बाकी सब हेट्रोसाइक्लिक, ठीक है। अब हेट्रोसाइक्लिक में भी ऐसे डिवीजन होता है, एक होता है एरोमेटिक होमोसाइक्लिक एरोमेटिक, और दूसरा होमोसाइक्लिक नॉट एरोमेटिक।
अरे मैं क्या लिख दिया, होमो बार बार बोल रहा हूं, हेट्रोसाइक्लिक एंड एरोमेटिक। दूसरा heterocyclic not aromatic, heterocyclic aromatic, heterocyclic not aromatic. अब देखो इसमें मैं आपको एग्जांपल दे दूं, आपको एक नंबरिंग में कर दूं इसका, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन, ये एट। तो अगर मैं बोलूं आपसे तो होमोसाइक्लिक एरोमेटिक ये आगे आपको पढ़ाया जाएगा, जैसे ये तीन बेंजीन है, तीन और चार एग्जाम्पल होमोसाइक्लिक एरोमेटिक आगे पढ़ाएंगे। और होमोसाइक्लिक नॉट एरोमेटिक कौन हो गया, छह नंबर, पांच नंबर, पांच और छह नंबर। अरे हेट्रोसाइक्लिक हेट्रोसाइक्लिक और नॉट एरोमेटिक पांच नंबर, छह नंबर। अच्छा ये हेट्रोसाइक्लिक भी एरोमेटिक है, आठ नंबर, हेट्रोसाइक्लिक एरोमेटिक। अब इसमें भी, या इसमें भी कैटेगरी होती है, है ना, कि heterocyclic, sorry heterocyclic aromatic benzenoid, जिसमें बेंजीन टाइप लक्षण दिखिए, बेंजीन टाइप का दिखे, बेंजीन, बेंजीनॉइड। और दूसरा heterocyclic aromatic not benzene, non benzenoid. आप लिखिएगा heterocyclic aromatic not benzenoid, non benzenoid. ये इसका एग्जाम्पल ये, ये एरोमेटिक तो है लेकिन बेंजीन नहीं इसमें। और इसका एग्जाम्पल ये है थ्री, इसमें बेंजीन दिख रहा है, पिरिडीन, इसमें भी बेंजीन दिख रहा है, आठ नंबर, तीन और आठ। होमोसाइक्लिक एरोमेटिक तीन चार आठ है ना, ये है ऐसे होमोसाइक्लिक नॉट एरोमेटिक। ये है डिवीजन है, क्लासिफिकेशन। इसमें सवाल क्या बनता है, लिमिटेड सवाल है। पैराफिन्स क्या होते हैं, एल्केन। ओलिफिन्स क्या होते हैं, एल्कीन। ओलिफिनिक बॉन्ड क्या होता है, एल्कीन के डबल बॉन्ड। नेक्स्ट हेट्रोसाइक्लिक क्या होते हैं, जिसके साइकिल में हेट्रोएटम हो। हेट्रोएटम कैसे काउंट करेंगे, किसी के साइकिल के जो हेट्रोएटम हो वो काउंट कर दो, ठीक है। मैं एक सवाल करूं आपसे, decide heteroatom in following molecule. अगर मैं ऐसे सवाल लिखूं कि हेट्रोएटम डिसाइड करो, ये मैंने बना दिया, इसमें कितने हेटेरोएटम आपको बताने हैं, तो याद रखिएगा ये जो साइकिल के अंदर साइकिल जिन एटम से बनी है उनको काउंट करेंगे। ये साइकिल छह एटम से बनी है जिसमें तीन नाइट्रोजन तीन कार्बन है, तो इसमें हेटेरोएटम कहलाएगा। इसका आंसर होगा थ्री हेटेरोएटम। हम बाहर वाले अलग एटम को नहीं काउंट करेंगे, हेटेरोएटम ये होगा। मैं आपसे पूछूं इसमें हेटेरोएटम कितने होंगे, चलो इसमें हेटेरोएटम बताओ कितने होंगे। तो आपको बताऊं ये साइकिल पांच एटम से बनी है साइकिल, जिसमें एक दो तीन कार्बन और एक नाइट्रोजन एक ऑक्सीजन है, तो इस साइकिल के अंदर हेटेरोएटम दो माने जाएंगे। इसके हेटेरोएटम आंसर होंगे दो, और दोनों में एक होगा नाइट्रोजन और एक होगा सल्फर। ये decide heteroatom in following molecules हो गया। अब एक और चीज है, क्लासिफिकेशन फंक्शनल ग्रुप के आधार पर भी होता है। ओके, तो बच्चों अब हम पढ़ेंगे classification on the basis of functional group. Lecture लगभग एक घंटे का हो चुका है और हमने प्रॉमिस किया था कि लेक्चर हम आपको साठ से सत्तर मिनट का ही देंगे, आप सेवेंटी फाइव मिनट तक जा सकता है, एक घंटे सवा घंटे का। तो classification based on functional group वो नेक्स्ट लेक्चर में अपन पढ़ेंगे। और लेकिन एक होमवर्क है कि एक बार आप खुद भी पढ़ लें कि फंक्शनल ग्रुप कौन-कौन से होते हैं और कैसे क्लासीफाई करते हैं। एक क्वेश्चन इसके हमने आज ही जो है फंक्शनल ग्रुप का रख रखा है, मैं टेस्ट करना चाहता हूं कि आपको फंक्शनल ग्रुप पहचानना आता है कि नहीं आता है, और नहीं आता है तो अगले लेक्चर में आपको पहचानना आ जाएगा। तो चलिए अब हम सॉल्व करते हैं आ, कुछ आज के लेक्चर पे क्वेश्चंस जो आपको डीपीपी मिली है वो आपने सॉल्व कर लिया होगा। अब आप वीडियो देख करके यहाँ से अपने आंसर को मैच कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ओके बच्चों, तो चलिए डीपीपी वन का सोल्यूशन देखते हैं। वैसे आपने कर लिया होगा, डीपीपी आसान है। और इसमें लिखा है, पहला क्वेश्चन है कॉलम वन में कंपाउंड दिया गया है, कॉलम टू में आपको कार्बन कितने टाइप्स के हैं इससे मैच करना है। तो आप चेक कर लीजिए, सीधा सीधा है तो आसान क्वेश्चन है, सबके सही हो गए होंगे। देखो यहाँ पर ये जो ये चौराहा यहाँ पे फोर वे है, तो ये तो फोर डिग्री कार्बन हो गए, और ये किनारे वाले जो हैं ये वन डिग्री कार्बन है, तो इसमें वन डिग्री कार्बन, इसमें वन डिग्री और four degree, one degree and four degree carbon दोनों प्रेजेंट है, तो इस वन का मैच होना चाहिए। आई थिंक वन डिग्री मतलब हो गया एस और फोर डिग्री मतलब आर हुआ, तो इसका मैच होना चाहिए वन आर एस।
ठीक है, यहाँ पर देखिए तिराहा है, थ्री वेज या कॉर्नर पर ये थ्री डिग्री कार्बन है और ये वन डिग्री कार्बन है, तो इसमें वन डिग्री और थ्री डिग्री कार्बन प्रेजेंट है। तो थ्री डिग्री के हिसाब से क्यू हो गया और वन डिग्री के हिसाब से ये एस हुआ, तो इसका मैच होगा क्यू एस। अगर हम इसमें बात करें तो ये किनारे वाले वन डिग्री हैं, किनारे वाले वन डिग्री हैं, बीच के तीन कार्बन जो हैं ये टू डिग्री हैं, ये टू डिग्री हैं। तो याद रखना इसमें वन डिग्री और टू डिग्री दो तरह के कार्बन प्रेजेंट हैं, इसका मैच होगा पी एस। मैं चौथे फोर की बात करूं तो तिराहा ये थ्री डिग्री है और किनारे वाले वन डिग्री है और बीच वाला टू डिग्री है, तो इसमें वन डिग्री भी है, टू डिग्री भी है, थ्री डिग्री भी है। तो आई थिंक इसका मैच होना चाहिए वन डिग्री टू डिग्री थ्री, तो पी क्यू एस, तो इसका मैच होना चाहिए पी क्यू एस। तो फर्स्ट आर एस होना चाहिए या एस आर होना चाहिए, तो याद रखना ये फर्स्ट आर एस, सेकंड क्या होना चाहिए, सेकंड होना चाहिए Q S, first R S second Q S, तो इसका सेकंड गलत है, ये सेकंड क्यू एस है। थर्ड पी एस होना चाहिए, थर्ड पी एस होना चाहिए, तो R S Q S P S and fourth P Q S होना चाहिए, तो answer should be this C, इसका आंसर सी होगा। आसान क्वेश्चन है। अगला इसमें भी आपको बताना number of one degree two degree three degree carbon present in compound are respectively, तो इसमें वन डिग्री कार्बन जो है ये वन डिग्री कार्बन है, ये ये वन डिग्री कार्बन है, ये one degree one degree one, sorry ये वन डिग्री नहीं, वन डिग्री एक है, ये है, ये वन डिग्री, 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 तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात कार्बन इसके वन डिग्री हैं, रिस्पेक्टिवली आपको बताने हैं। अब आपको टू डिग्री कार्बन इसके बताने हैं, टू डिग्री कार्बन, ये देखो ये टू डिग्री है, ये टू डिग्री है, ये टू डिग्री है, तो टू डिग्री कार्बन इसके तीन है, सेवन थ्री होना चाहिए सेकेंड मैच। इसके बाद मैं बात करूं इसमें अगला जी थ्री डिग्री कार्बन की बात करूं तो ये कार्बन थ्री डिग्री है, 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 तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन थ्री डिग्री है। नेक्स्ट अब मैं बात करूं फोर डिग्री कार्बन तो एक ही नजर आ रहा है, तो फोर डिग्री, तो seven three five one should be answer, seven three five one is the C answer. Total number of sigma and pi bond present in benzene. Benzene का स्ट्रक्चर आप सब जानते हैं, यह क्वेश्चन बहुत ही आसान है, बेंजीन आप जानते हैं, सिग्मा बॉन्ड पाई बॉन्ड भी आप जानते हैं।
अगर मैंने सिग्मा बॉन्ड और पाई बॉन्ड आपको बता दिया तो बेइज्जती खराब हो जाएगी आपकी, इसलिए मैं इसे बिना बताए आगे बढ़ जाता हूं जल्दी से। भाई दो एटम के बीच में एक ही बॉन्ड है तो वो सिग्मा होता है, दो एटम के बीच में दो बॉन्ड है तो एक सिग्मा एक पाई होता है, दो एटम के बीच में तीन बॉन्ड होता है तो एक सिग्मा और दो पाई होता है। ये आपको पता है दो एटम के बीच में, तो याद रखिएगा इसमें सिग्मा बॉन्ड कौन है, बेंजीन का ये सिग्मा, ये सिग्मा, ये सिग्मा, छह सिग्मा बॉन्ड रिंग के अंदर है और छह सिग्मा बॉन्ड हाइड्रोजन जुड़े हैं, तो छह छह बारह सिग्मा, तो बारह सिग्मा बॉन्ड है और पाई बॉन्ड की संख्या तीन है, तो बारह सिग्मा बॉन्ड एंड तीन pi bond, total number of, हाँ तीन पाई एंड बारह sigma bond, answer should be C. Next, okay, compound which is not heterocyclic, कौन हेट्रोसाइक्लिक नहीं, ये हेट्रोसाइक्लिक है, पिरिडीन नाइट्रोजन जो है साइकिल में प्रेजेंट है, ये हेट्रोसाइक्लिक नहीं है क्योंकि इसका जो साइकिल है ये cycle made up of carbon only, तो ये होमोसाइक्लिक है, ये हेट्रोसाइक्लिक है, ये हेट्रोसाइक्लिक है क्योंकि पांच एटम की साइकिल में ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो ये हेट्रोसाइक्लिक है, ये हेट्रोसाइक्लिक है। तो which is not heterocyclic that is homocyclic is answer C. Question number five, इसमें आपको total number of one degree, two degree, three degree carbon पहचानने हैं, तो याद रखिएगा ये कार्बन वन डिग्री है, पहले वन डिग्री पहचान लो, ये कार्बन भी वन डिग्री ही कहलाएगा क्योंकि एक कार्बन से जुड़ा है एक ऑक्सीजन से जुड़ा है, तो ये कार्बन वन डिग्री है। नेक्स्ट देखिए ये carbon one degree, one degree carbon को मैं एक कलर के पेन से सर्कल कर देता हूं, ये कार्बन वन डिग्री है, आई थिंक ये कार्बन भी वन डिग्री है, ये कार्बन भी वन डिग्री है क्योंकि ये कार्बन एक ही कार्बन से अटैच है, एक नाइट्रोजन है। तो याद रखना कार्बन, कार्बन के बगल में अगर एक नाइट्रोजन है बाकी कार्बन है तो हम सिर्फ कार्बन के आधार पर कार्बन की डिग्री बताएंगे, नाइट्रोजन को ध्यान नहीं देंगे, तो इसको थ्री डिग्री माना जाएगा। तो उस आधार पर इसमें वन डिग्री कार्बन जो हो गए, एक दो तीन चार पाँच, पांच इसके वन डिग्री कार्बन है, इन यानी ये बी आंसर नहीं हो सकता और डी नहीं हो सकता है, बचा ए और सी। ओके, अब इसके टू डिग्री कार्बन आपको बताने हैं, तो याद रखिएगा इसमें टू डिग्री कार्बन बताने के लिए मैं अलग कलर का पेन यूज करता हूं। कौन सा कलर इस पे ज्यादा सूट करेगा देखता हूं। ये देखो टू डिग्री कार्बन है, ये ये टू डिग्री कार्बन, ये टू डिग्री कार्बन है, ये टू डिग्री कार्बन है, ये टू डिग्री कार्बन। कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये तो तिराहा है, भाई तिराहे में एक तरफ ऑक्सीजन है बाकी दो तरफ कार्बन है, तो ऑक्सीजन को काउंट नहीं करना है। तो ये टू डिग्री हो गया, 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 क्योंकि नाइट्रोजन इधर जुड़ा, इसके ऊपर एक कार्बन है, इधर एक कार्बन है, तो ये भी टू डिग्री हो गया है ना। और बेटा ये तो वन डिग्री है, ये टू डिग्री कार्बन हो गया, ये ये टू डिग्री कार्बन हो गया, ये टू डिग्री कार्बन हो गया, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ कार्बन इसके टू डिग्री हैं, तो याद रखिएगा पाँच नौ, तो टू डिग्री वाला ये ये होने के चांसेस हैं। अब इसके क्या थ्री डिग्री कार्बन की काउंटिंग करें तो इसकी थ्री डिग्री कार्बन कहाँ पर प्रेजेंट है, देखो सारे कार्बन काउंट हो चुके हैं, जो बचे हैं वो ये कार्बन बचा, ये ये कार्बन देखो थ्री डिग्री है, ये फोर डिग्री कार्बन है, तो थ्री डिग्री कार्बन एक है। Answer should be this five nine one. Question number six, which of the following is are heterocyclic compound? Heterocyclic compound देखो कार्बन की बनी साइकिल, कार्बन की बनी साइकिल, कार्बन की बनी साइकिल, हेटेरोएटम बाहर है, साइकिल के अंदर नहीं है। ये डी वाले में जो दो साइकिल ए और बी है, ये ऑक्सीजन दोनों रिंग में जुड़ा हुआ है, तो ये हेटेरोसाइक्लिक हो। Answer should be D. इसमें ये क्वेश्चन मैंने आपके दिमाग पे, ये क्वेश्चन आप सॉल्व करिएगा कल के लेक्चर के बाद, लेकिन अगर आपको नहीं आता है तो, और आता है तो और अच्छी बात है। इसका मैं डायरेक्ट आंसर बता दूं, यहाँ पर total number of functional group जो है, total number of functional group, ये वन डिग्री अमाइन है, एक फंक्शनल ग्रुप है, टू डिग्री अमाइन दूसरा फंक्शनल ग्रुप है, हेलोजन तीसरा फंक्शनल ग्रुप है, वन डिग्री अमाइन काउंट कर चुके हैं, अल्कोहल अलग फंक्शनल ग्रुप है। तो इसमें कुल फंक्शनल ग्रुप जो दिख रहे हैं एक दो तीन और चार दिख रहे हैं, तो answer should be four. Functional group अभी पढ़ाना है, ओके, नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ाएंगे। अगर आपको डाउट हो, कंफ्यूजन है, तो मेरे इस सेकंड लेक्चर पढ़ाने के बाद आप चाहें तो इस क्वेश्चन को वापस देख सकते हैं। Next, in which of the compound one degree, two degree, three degree carbon का ratio one is to one is to one है, मतलब one degree, two degree, three degree carbon equal ratio में। तो यहाँ याद रखिए, ये किनारे, ये किनारे वाला वन डिग्री, ये वन डिग्री, ये one degree, one degree carbon three है। यहाँ टू डिग्री की बात करें, एक दो तीन, यहाँ पर ये थ्री है, एक दो तीन थ्री है, थ्री डिग्री कार्बन भी यहाँ थ्री है, तो आंसर ए तो है, ratio one is to one is to one है। यहाँ पर बात करें, यहाँ पर ये वन डिग्री कार्बन दो है, टू डिग्री कार्बन की बात करें तो ये एक दो तीन चार है, रेशियो देखो बिगड़ गया। थ्री डिग्री कार्बन की बात करें तो दो है, ये ratio one is to one नहीं है, तो ये मैच नहीं होगा, ये रेशियो में मैच नहीं हो, इसमें चेक कर ले, इसमें क्या वन डिग्री कार्बन एक दो तीन चार पाँच छः है, वन डिग्री कार्बन छः है, टू डिग्री कार्बन थ्री है और थ्री डिग्री कार्बन भी थ्री है, तो ये वन इज टू वन के रेशियो में नहीं है, ये भी मैच नहीं होगा, ये भी मैच नहीं होगा, तो आंसर शुड बी ए, क्योंकि इसमें एक वन डिग्री, एक थ्री डिग्री, बाकी पांच two degree. Next, minimum number of carbon atom in alkyne having one quaternary carbon. एक एल्काइन आपको बनाना है, एल्काइन बनाने के लिए दो कार्बन की आवश्यकता तो पड़ती ही पड़ती है, और प्लस एक ऐसा कार्बन बनाना है जो फोर डिग्री हो, तो इसमें कुल कार्बन कितने लगेंगे, कितने कार्बन यूज होंगे, चेक कर लिए। यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, छः कार्बन अगर आप यूज कर लें तो आप एक ऐसा एल्काइन बना सकते हैं जिसमें four degree one quaternary carbon शामिल हो जाएगा। Question number ten, which of the following is an alicyclic? Alicyclic मतलब Alicyclic unsaturated compound, unsaturated मतलब पाई बॉन्ड हो और एलिसाइक्लिक मतलब एरोमेटिक ना हो, तो ये जीओसी में थोड़ा हम सीखेंगे। ये देखो, ये, ये अन-, ये एलिसाइक्लिक है और साथ में अनसैचुरेटेड है, बाकी सारे सैचुरेटेड है, तो आंसर शुड बी बी। यही एक अनसैचुरेटेड पाई बॉन्ड है। Next, total number of heteroatom present in following. इसमें इस जो ए वाली रिंग है, ये, ये 6 मेंबर की रिंग है, इसमें 3 हेट्रोएटम है, और जो 5 मेंबर की रिंग है इसमें 2 हेट्रोएटम है, या नाइट्रोजन या सल्फर, तो इसमें आंसर हो जाएगा 5। 5 में 1 2 3 4 नाइट्रोजन, 4 नाइट्रोजन है और 1 सल्फर, 5। नेक्स्ट, थैंक यू। ये था डीपीपी 1 का डिस्कशन। अब हम पढ़ेंगे, आ, लेक्चर 2, और लेक्चर 2 में हम आगे पढ़ेंगे types of, uh, organic compound on the basis of functional group, degree of unsaturation वगैरह, और कुछ होमोलोगस सीरीज और कुछ और चीजें पढ़ेंगे जहां से एक क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। ये वाला लेक्चर बहुत ही ईजी था, ये सबको पता था, और जिसको ये पता है वो चाहे तो अपने स्पीड बढ़ा करके इस लेक्चर को देख सकता। Thank you so much to all of you. Take care yourself, your family.